ouija board को तो सभी लोग जानते हैं। ouija board किसी एक देश में मशहूर नहीं है, बल्कि हर देश के लोग इससे रूबरू हैं। अमेरिका में ये ज़्यादा फेमस है। इस खेल को ज़्यादातर बच्चे और जवान लोग खेलना ज़्यादा पसंद करते हैं, क्योंकि इसी एज ग्रुप के लोग रहस्यमयी चीज़ों को जानने में इंटरेस्टेड रहते हैं। यह खेल बहुत खतरनाक है, क्योंकि इस खेल के जरिए आप मिस्टीरियस एंटिटीज की दुनिया से कनेक्शन बना सकते हैं। जैसे कि हम सभी को पता है, इस यूनिवर्स में सिर्फ एक नहीं कई डायमेंशंस हैं और हम हर डायमेंशन को या उसमें रहने वाली एंटिटीज को नहीं देख सकते, क्योंकि ह्यूमन बॉडी की कुछ लिमिटेशंस हैं। जैसे हमारे इस डायमेंशन में हम मतलब human being and other creatures रहते हैं, ऐसे ही दूसरे डायमेंशन में अदर क्रिएचर्स रहते हैं जिन्हें हम न तो छू सकते हैं और न ही देख सकते हैं, और उन्हें सो कॉल्ड सोल भी कह सकते हैं। तो इस ouija board के जरिए उन एंटिटीज से बात किया जा सकता है, लेकिन कभी-कभी इसका रिजल्ट बहुत खतरनाक हो जाता है। Let's talk about it. Ouija board typically एक बोर्ड होता है जिस पर कुछ लेटर्स और नंबर्स लिखे होते हैं। फॉर एग्जांपल ए से जेड तक अल्फाबेट और एक से दस तक नंबर्स। इसके अलावा इस पर यस, नो और गुड बाय जैसे वर्ड्स भी लिखे होते हैं। ये सारे वर्ड्स सोल से बात करने के लिए यूज किए जाते हैं। इस खेल को खेलने के लिए दो या उससे ज्यादा लोगों की जरूरत होती है। कुछ लोग डर के मारे इस खेल को खेलने से पहले ही मना कर देते हैं। इसमें रूम की लाइट बंद करके और एक कैंडल जलानी पड़ती है। फिर ouija board को बीच में रखकर लोगों को उसके आसपास बैठना पड़ता है। फिर सबको अपना हाथ एक के ऊपर रखकर ouija board पर भी रखना पड़ता है और फिर होता है गेम ऑन। उनमें से एक पर्सन कुछ सवाल पूछना शुरू करता है। फॉर एग्जाम्पल, इस रूम में हमारे अलावा कोई और भी प्रेजेंट है या नहीं? अगर है तो अपना नाम बताओ। अगर घर में सच में कोई एंटिटी या सोल होती है तो वो इस सवालों का आंसर उसी ouija board से देती है। खेल खेलने वालों के हाथ जो ouija board पर होते हैं वो अपने आप उन अक्षरों के ऊपर मूवमेंट करते हैं, जिससे उन्हें सोल का पूरा नाम या नाम पता चलता है। और इसी तरीके से और भी काफी क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं। लेकिन ये गेम इतना आसान है नहीं जितना लग रहा है सुनने में। इस खेल के दौरान कोई भी बीच में उठकर नहीं जा सकता और साथ ही बहुत खतरा भी होता है। और इस गेम में सोल कभी-कभी खेल खेलने वाले पर हावी हो जाती है और उस पर कब्जा कर लेती है। इसकी सबसे डरावनी बात यह है कि आप इस गेम में सोल्स को बुला तो लेते हो, पर वो वापस जाते अपनी मर्जी से हैं, न कि आपके मर्जी से।
और इस गेम में सवाल पूछने के बाद आपके हाथ बोर्ड पर खुद ब खुद हिलने लगते हैं, जिसका यह मतलब है कि आपके आसपास सच में कोई आत्मा है जो आपसे बात करना चाहती है। अगर आप ये गेम अपने फ्रेंड्स के साथ खेलने की सोच रहे हो तो be careful bro and don't try it, it could lead you to the death. So bro, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा, और अगर आप चैनल पर नए हो तो हिट the subscribe button, क्योंकि Bright Science ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस लाता रहेगा। और आप ouija board के बारे में क्या सोचते हो नीचे कमेंट करके जरूर बताना। I will read that. See you in my next thrilling video.